हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा यदि आप अपनी गाय व भैंस का यदि गर्भ की जांच करना चाहते हैं तो आप ये चीज़ें कभी भी आप अपने पशुओं पर न आजमाएं, वरना आपको भी कई नुकसान हो सकता है। यदि आप अपने पशुओं पर इस प्रकार का आजमाएंगे तो आप अपने पशुओं के गर्भ का परीक्षण किस प्रकार से कराएं ताकि आप अपने पशुओं की जो गर्भ धारण के बारे में जानकारी एक्यूरेट प्राप्त कर सकें, इसके बारे में आज आपको मैं डिटेल से बताऊंगा। यदि वीडियो लंबी भी हो तो वीडियो को आप स्किप करके ना देखना, वीडियो को पूरी देखना। यदि भी आप मेरे चैनल पर जो नए आए हैं तो पहले आप मेरे चैनल को Subscribe कर लें, जो लाल वाला बटन आपको दिख रहा है उसको दबा लें, साथ में आप बेल आइकन को भी दबाएं और उसमें जो ऑल वाला ऑप्शन आता है उसको दबाएं ताकि भविष्य में आने वाली हर प्रकार की वीडियो की नोटिफिकेशन समय समय पर मिलती रहे। देखो, जो अपना चैनल है Vet pet and cattle, इसके अंतर्गत आपको बहुत ही अच्छी और नॉलेजेबल वीडियो मिलती है। आपको बेफालतू की जो वीडियो है वो बिल्कुल भी नहीं मिलेंगी, जो आपको मिलेंगी वो एकदम सही वीडियो ही मिलेंगी। और आप उन वीडियो को यदि आप उनकी जो इंजेक्शन है, पाउडर है या लिक्विड है, उनका प्रैक्टिकल करके भी आप अपने पशु पर दे सकते हैं। रही बात हर पशु पर जो जितनी भी मेडिसिन होती है वो अलग अलग निर्भर करती हैं, वो अलग अलग रिजल्ट देती हैं। तो इसका मतलब नहीं कि कई पशु पर यदि जो मेडिसिन आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट देती है तो वही मेडिसिन आपको दूसरे पशु पर हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिले, ऐसा कदापि नहीं होता है। ऐसा ये ये है कि आप अपने पशु की जो गर्भ परीक्षण करते हैं, जो घर बैठे आप, बहुत से जो मेरे पास इस प्रकार के मैसेज आए थे और मेरे पास जीमेल भी आई थी कि सर इस पर एक वीडियो बनाएं डिटेल से कि हमें जो गर्भ परीक्षण हमने किया था, जिन्होंने वीडियो बनाई थी उनकी वजह से तो हमें बहुत ज़्यादा नुकसान उठाना पड़ा है। यानी जो हमारा पशु Pregnant था उनका गर्भपात हो चुका है और जो पशु Pregnant नहीं था उन पर हमारा खर्चा हो चुका है। तो पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि बहुत सी आपको वीडियो मिल जाएंगी सोशल साइट पर कि आप अपने पशुओं को गर्भ की जांच इस प्रकार करें, आप पता लगा पाएंगे, बीस दिन में आप ऐसा करें, इक्कीस दिन में आप ऐसा करें। और जो वीडियो सबसे ज़्यादा नुकसान उन पशुपालकों को हुआ है वो नुकसान हुआ है जो एक सरसों का तेल, जो मूत्र है, क्या करते हैं, मूत्र का तेल लेते हैं या सरसों का तेल उस पर डालते हैं, बूंदें बनती है नहीं बनती पता नहीं, समझ में नहीं आया। ये कोई साइंटिफिक कोई रीजन नहीं है कि इसमें आप अपने पशु को पहचान सकते हैं कि इसमें पशु का गर्भ धारण हुआ है या नहीं। तो जो ये प्रैक्टिकल करके उन लोगों ने ये देखा और उन्होंने मेरे पास इस प्रकार का कमेंट्स भी किए और मैसेज भी किए। तो जिन पशुओं पर उन्होंने ये प्रैक्टिकल करके देखा, जिनके पशु Pregnant थे, तो उनमें कई पशुओं का बाद में उन्होंने जैसे जांच की तो उन्हें लगा कि ये Pregnant नहीं है। अब क्या विधि है पता नहीं, Pregnant नहीं है तो पता लगाया उन्होंने, फिर इंजेक्शन में मेडिसिन लगाई तो उन पशुओं का गर्भपात हो गया। तो उनमें पशुओं का तो नुकसान हो गया ना।
तो कभी भी, और कई ऐसे हैं जिनमें ये पता लगाया कि ये बूंदे बनी या नहीं बनी, पता नहीं क्या बूंदे बांधने का नियम है, लेकिन बनी या नहीं बनी, तो जो पशु Pregnant नहीं थे तो उन्होंने लगा कि ये सर ये Pregnant है, हमें लगा, तो हमने उन्हें 9 से 10 महीने तक उन्हें खूब चराई की, खूब मल्टीविटामिन्स, खूब जो पशु आहार दिया। फिर भी कई पशु ऐसे होते हैं जो रिपीट नहीं होते हैं या जो बोलते नहीं है, या डिस्चार्ज तो देते हैं लेकिन बोलते नहीं है, तो साइलेंट हीट वाले पशु थे, तो उन्होंने ध्यान नहीं दिया कि उन्होंने तो लगा कि ये जो हमने प्रैक्टिकल किया था, video में देखा था, वो सही है, इसलिए हमारा पशु Pregnant होगा। तो वो लास्ट में निकले नॉन Pregnant, जब पशु चिकित्सक से उनसे जांच करवाई तो। तो एक बात और बताना चाहता हूं कि अभी तक कोई भी गर्भ परीक्षण का ऐसा कोई साइंटिफिक रीजन नहीं आया है कि आप किसी लिक्विड से या किसी आप जो साल्ट से आप अपने पशु को पहचान सकें, मूत्र से, कि इंडिया की बता रहा हूं मैं, इंडिया में ऐसा नहीं है, और विदेशों में तो ऐसे आ चुके हैं जो मिल्क से और मूत्र से जो टेस्टिंग जो मशीनें हैं वो आ चुकी हैं, जांच कर सकते हैं, लेकिन इंडिया में अभी तक कोई ऐसी उपलब्ध नहीं है। और कई जो यूनिवर्सिटीज़ हैं, जो विश्वविद्यालय हैं, वो उनमें जो साइंटिस्ट हैं वो काम कर रहे हैं इस चीज़ के ऊपर, जो किट बनाने में वो किट तैयार हो जाएगा तो उस पर अभी तक प्रैक्टिकल चल रहा है, यदि वो 100% रिजल्ट मिलेगा तभी वो बाजार में उपलब्ध होगा। उसमें भी क्या है कि एक महीने का जब आपका पशु हो जाएगा तभी आप अपने पशु की गर्भ की जांच कर पाएंगे, एक महीने बाद में मूत्र के द्वारा या, या पशु के दूध के द्वारा, मिल्क के द्वारा। उन पर दो प्रैक्टिकल चल रहे हैं, वो यदि कंफर्म हो जाएंगे तभी आएंगे। अभी तक ऐसा कोई किट नहीं है, अभी तक ऐसा कोई ऐसा साल्ट नहीं है, और नहीं आप इन चीज़ों पर ध्यान दें बिल्कुल भी। जो समझदार पशुपालक है कम से कम उन लोगों को इन चीज़ों पर तो ध्यान देना चाहिए कि ऐसी कोई बूंद, ऐसी कोई नहीं है कि आप पता लगा पाएंगे, बिल्कुल भी न ध्यान दें और नहीं इस चीज़ से पता लग पाएगा आपको कि ये 100% है। तो यदि जब भी यदि आप अपने पशु की जांच करवानी है तो यदि आपके पास जो नज़दीक पशु चिकित्सक है जिन्हें अच्छा नॉलेज है पीडी का, उन्हीं से आप जांच करवाएं। वो यदि आपको बता रहे हैं कि एक्यूरेट, यदि एक कन्फर्म है, यदि आपका पशु Pregnant है, तो आप उस पशु को ध्यान रखें, उसी के अनुसार उसकी डाइट दें। कहने का मतलब है कि आप अपने पास पशु चिकित्सक की जरूर सेवा लें इस चीज़ के बारे में। अब इनमें बहुत से जो पशुपालक हैं या बहुत से जो मेरे वेटरनरी स्टूडेंट हैं वो भी कहेंगे कि सर बहुत से कई ऐसे जो वेटरनरी डॉक्टर हैं उन्हें भी पता नहीं लग पाता है पीडी के बारे में, तभी हमें नुकसान होता है, लेकिन पता नहीं लग पाता है। लेकिन वो क्या है कि यदि उन्हें डाउट होता है तो वो कहते हैं कि हमें पता नहीं लगा, फिर जांच करके आपको एक्यूरेट बता देते हैं। वैसे पीडी के बारे में मेरे चैनल पर एक डिटेल सी video बनी हुई है कि आप पशु की जांच कैसे करें, वो भी आप जा कर के देख सकते हैं, जो मेरे वेटरनरी स्टूडेंट हैं उनसे पता लगा सकते हैं।
रही बात आप साइन की, जो मैं साइन बताता हूँ कि Symptoms आप ज़रूर हैं, लेकिन कभी भी जो ये Symptoms हैं ये भी ये नहीं है कि आपके पशुओं का जो 100 परसेंट इन Symptoms के आधार पर पता लगा सकते हैं कि आपका पशु Pregnant है या नहीं। यदि आपका पशु सपोज को 21 दिन बाद में यदि रिपीट होता है तो यदि आपने जो एआई करवाई है या कृत्रिम गर्भाधान करवाया है, करवाने के बाद में यदि आपका पशु 21 दिन बाद में हीट में नहीं आ रहा है, ये बात है जब बोलने वाले पशु की, जो बोलने वाला पशु 21 दिन बाद में नहीं बोला है या 30 दिन निकाल दिए, 35 दिन निकाल दिए, तो उसमें क्या है कि आपको ये देखना चाहिए कि उन्होंने डिस्चार्ज कैसा दिया है। यदि बहुत पतला पारदर्शी डिस्चार्ज दिया है, बहुत पतला पारदर्शी लंबा, तो ये देख लेना चाहिए जो तालरी भरता है नीचे जो इकट्ठा होता है, तो ये आपका पशु Pregnant नहीं है यदि देता है कभी देखते हो तो आप। और यदि कभी यदि जो पशु बोलते हैं और उन्होंने डिस्चार्ज दिया है, यानी सपोज करो कि 20 दिन बाद में या एक महीने बाद में दिया है, हालांकि मोटा दिया है और उसका जो डिस्चार्ज का रंग है उसमें थोड़ा येलो है, येलो कलर है दिखाई दे रहा आपको, तो ये देख लेना चाहिए कि उसमें पशु के थोड़े चांस हैं Pregnant होने के चांस ज़्यादा हैं। और रही बात जो बहुत ज़्यादा पशु चंचल हैं, बहुत ज़्यादा बदमाशी करते हैं, उनमें क्या है कि एआई या नेचुरल गर्भाधान कराने के बाद में वो पशु थोड़े ठंडे हो जाते हैं, यानी बदमाशी कम करते हैं। वो पशु क्या है कि जब भी आप उन्हें पशु को जो खिलाते हैं या जो कंप्लीट खाना कर लेते हैं या जो पानी पीने के बाद में वो बैठने में ज़्यादा विश्वास करते हैं, यानी आराम करने में ज़्यादा विश्वास करते हैं। ये भी आपके सिम्टम साइनिंग है पशुओं की, ये हंड्रेड परसेंट साइनिंग नहीं है कि आप इनसे पता लगा सकते हैं। लेकिन मैं एक बात बताना चाहता हूँ कि यदि आप जो ये जितने भी गर्भ परीक्षण के जो किट या जो साल्ट बता रहे हैं, इन चीज़ों पर आप बिल्कुल पर भी ध्यान न दें। रही बात यदि जो बहुत ज़्यादा डेयरी फार्मर हैं या जो पुराने जो पशुपालक हैं, उनसे आप ज़रूर सलाह ले सकते हैं कि इस चीज़ों के बारे में वो साइन दे करके आप अपने पशु का जहाँ तक हो सकता है वो ज़रूर आपको एक्यूरेट थोड़ी बता सकते हैं, न कि आप जो ये प्रैक्टिकल करके खुद प्रैक्टिकल करें वो ध्यान दें। रही बात आप अपने जो नज़दीक वे, वेटरनरी डॉक्टर हैं या सहायक पशु चिकित्सक हैं, उनसे आप संपर्क करें और उनसे पीडी करवाएं। आप अपने पशु की गर्भ परीक्षण की जांच जरूर उनसे करवा लें, यदि उन्हें कन्फर्म नॉलेज है तो ही उनसे जांच करवाएं, तभी आप अपने पशु का पता लगा सकते हैं कि आपका पशु का गर्भ में बच्चा है या नहीं, आपका पशु Pregnant है या नहीं। ऐसी जो अफवाहें आती हैं इन चीज़ों पर नहीं ध्यान दें। और जो अब किट आएंगे वो सभी को सभी आपको पता लग जाएगा कि कौन से किट आने वाले हैं, क्या है, ये सभी के सभी आपको जो आने वाली video में कभी ना कभी आपको इस चैनल पर आपको मिल ही जाएंगी। यदि इस प्रकार की यदि कोई साल्ट आएगा या इस प्रकार की कोई मेडिसिन आएगी या इस प्रकार के जो कोई भी यदि अदर साल्ट की कोई भी चीज़ आएगी, यदि पशु को कैसे गर्भ की जांच करें, तो इस चैनल पर आपको ज़रूर उपलब्ध होंगी। तो आपको मैं बताना चाहता हूँ कि पशु की जांच, गर्भ का परीक्षण कैसे करना है, पीडी कैसे करनी है। यदि पीडी 35 दिन से हो जाती है, यदि जो अच्छे जो वेटरनरी डॉक्टर हैं, जो पशु चिकित्सक हैं, वो 35 दिन की भी पीडी कर देते हैं। वैसे पीडी के बारे में डिटेल से वीडियो बनी है, वो भी आप जाकर के देख सकते हैं। रही बात साइन की, पशु में क्या क्या साइन आपको देखने को मिलते हैं, हाँ वो साइन आप अपने पशु को पहचान सकते हैं। यदि लंबे समय तक आप अपने पास यदि अपने पशु रखते हैं तो उन्हें पहचान सकते हैं कि वो पशु Pregnant है या नहीं। तो इस बात का आप जरूर ध्यान रखें ताकि आपको ज़्यादा नुकसान ना हो। देखो मेरा लक्ष्य किसी का दिल दुखाना नहीं है, बट मेरे को सही गाइड करना है। यदि आपको इस तरह की यदि वीडियो अच्छी लगती है तो नीचे जाके आप कमेंट में लिखें। मेरी वीडियो को आप अपने दोस्तों के साथ, पशुपालकों के साथ और मेरे जितने भी वेटरनरी स्टूडेंट हैं उनके साथ आप इस वीडियो को जितना हो सके शेयर भी करें। मेरी वीडियो को आप लाइक करें, आपके एक लाइक से मेरे को मोटिवेशन मिलता है और मैं आपके लिए अच्छी से अच्छी और नॉलेजेबल वीडियो आपके लिए हर समय ऐसे लाता रहूँगा। इसी तरह से आप मेरी वीडियो देखते रहें, इसी तरह से आप मेरे को प्यार देते रहें। थैंक्स, धन्यवाद।